आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें गिवन double bar graph जो है इसे स्टडी करना और गिवन क्वेश्चंस को जो फॉलो है उसे हमें आंसर करना है। तो इस बार ग्राफ में हमें क्या गिवन है, वाई एक्सिस पे months है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, एंड यहाँ पे सेल्स है इन लैक्स, ठीक है। अब लाइट ब्लू कलर जो है वो Brand A को डिनोट कर रहा है एंड थोड़ा डार्क ब्लू शेड है वो Brand B को डिनोट कर रहा है। अब फर्स्ट क्वेश्चन हमसे जो पूछा है कि what information is represented by the above double graph, तो क्या रिप्रेजेंटेशन हो रहा है कि हमें सेल्स पता चल रहा है इन लाख एंड आईएनआर, ठीक है। So it represents, represents sales, ठीक है, इन लैक्स एंड आईएनआर है मतलब इंडियन करेंसी में, for the months, for the months, और ये यहाँ पे मंथ क्या है, जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून। तो हम बोल सकते हैं Jan to June, Jan to June in the years, और एक दो ईयर का हमें रिप्रेजेंटेशन है, that is year in the brands, years नहीं, of the brands A and B, of the brands अगर हम देखें Brand A and Brand B, हमें दो ब्रांड्स का जैन टू जून मंथ का हमें सेल्स पता चल रहा है। अब बी देखते हैं कि किस मंथ में sales of Brand A decrease हुआ है compare to the previous month, ठीक है। तो अगर हम देखें Brand A light blue colour है, तो जैन में 31 है और फेब में 34 है, मतलब इंक्रीज हुआ है। फिर फेब में 34 है एंड मार्च में 30 है, तो मतलब पहले मंथ से डिक्रीज हुआ है, तो इसका मतलब मार्च के मंथ में डिक्रीज हुआ है, ठीक है। Then यहाँ पे 30 एंड 40 इंक्रीज हुआ है, 40 एंड 42 मतलब फिर से इंक्रीज हुआ, 42 से 57 तब भी इंक्रीज हुआ, सिर्फ मार्च के मंथ में डिक्रीज हुआ है, ठीक है। अब सी पार्ट अगर देखें कि what is the difference in sales of both the brands for the month of June, तो जून मंथ में अगर हम देखें Brand A, Brand A and Brand B, हमें बताना है इनमें कि, अ, कितना डिफरेंस है। तो Brand A है 57 लैक्स, ठीक है, rupees 57 lakhs, and Brand B जो है that is rupees 54 lakhs, rupees 54 lakhs. तो इनका जो डिफरेंस है बोथ द ब्रांड्स के बीच में जो डिफरेंस है वो कितना हो गया, rupees 57 lakhs minus rupees 54 lakhs. तो 57 माइनस 54 कितना हो गया, रुपीज 3 लैक्स, ठीक है। और इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं रुपीज 3 और ये लैक्स, ठीक है। तो हमारा आंसर होगा रुपीज 3 लैक्स। ये डिफरेंस आ गया in the month of June. अब देखें डी, तो हमें average sales of Brand B बताना है for all the 6 months, ठीक है। तो अगर हम देखें Brand B ही हम देख रहे हैं, अब अगर हम इस सारे को हम लैक्स एंड आईएनआर में कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है? तो जैन मंथ में जैन फेब मार्च ठीक है? Then April then May and then June हमें सिक्स मंथ्स का बताना है एवरेज तो जैन में Brand B है thirty six then thirty eight then forty three thirty six thirty eight forty three अब अप्रैल मंथ में thirty five then forty five and fifty four thirty five forty five and fifty four ये आ गया। तब हमें एवरेज फाइंड करना है तो एवरेज कितना होता है? Sum of all the observations या डेटा जो हमारे पास है upon total number of observations ठीक है? तो यहाँ पे सिक्स मंथ्स है तो सिक्स नंबर ऑफ़ ऑब्जर्वेशंस और सम कितना है? Thirty six plus thirty eight plus forty three plus thirty five plus forty five plus fifty four divided by six तो पहले हम thirty six plus thirty eight करते तो सिक्स प्लस एट फोर्टीन तो सेवेंटी फोर प्लस अगर हम देखें यहाँ पे seventy eight plus ninety nine by six तो फोर प्लस एट अगर देखें ट्वेल्व तो one fifty two plus ninety nine by six तो two plus nine eleven six plus nine fifteen तो ये टू फिफ्टी वन बाई सिक्स ये आ गया हमारे पास। That would give us अगर हम देखें 41.83 और क्योंकि ये रुपीस में है और लैक्स में तो rupees forty eight forty one point eight three lakhs so ये हो गया हमारा average of the six months ठीक है? अब हम देखेंगे, ये हमारा डी पार्ट हो गया। अब ई पार्ट में क्या कि हमें ऑल दी मंथ्स लिस्ट करना है जिसमें सेल्स ऑफ़ Brand B जो है वो लेस देन Brand A है, ठीक है? मतलब Brand B का सेल्स लेस होना चाहिए ए से। तो 31 और 36 मतलब ये वो ब्रांड Brand B इसमें ज़्यादा है, इसमें भी Brand B ज़्यादा है, इधर भी Brand B ज़्यादा है। बस ये एक मंथ है, यहाँ पे 35 है, ये 40 है और यहाँ 54 57 है। मतलब अप्रैल और जून में Brand B की सेल्स Brand A से कम है तो हम इधर लिख देंगे अप्रैल एंड जून, ठीक है? अब हम अगर एफ़ पार्ट देखते हैं तो एफ़ पार्ट में क्या है कि हमें रेशियो फाइंड करना हो brand A as compare to brand B for the month of Jan. तो जैन में Brand A जो है वो थर्टी वन, ठीक है? Brand A जो है उसका सेल्स है rupees thirty one lakhs and brand B का जो सेल है वो कितना है अगर हम देखें rupees thirty six lakhs, rupees thirty six lakhs. और हमें जो रेशियो फाइंड करना है वो brand A compare to brand B का है, ठीक है? तो मतलब ए बाई बी अगर देखें तो ये कितना होगा थर्टी वन लैक्स और क्योंकि ये करेंसी है upon rupees thirty six lakhs तो यूनिट तो कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि सेम है और ये thirty one by thirty six आ गया तो रेशियो कितना होगा thirty one is to thirty six. So this is the required ratio and our answer.
Class 6 से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।